कुंभ राशि, आपके सर काल मंडरा रहा है, आपकी जिंदगी बर्बाद करेगा यह इंसान। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको 5 सितंबर की कुंभ राशि भविष्य बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस दिन आपके सर काल किस तरह से मंडरा रहा है उसी के बारे में विस्तार से आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उससे पहले आज की पंचांग के बारे में जानते हैं। पंचांग से आप अपने दिन को व्यवस्थापित कर सकते हैं। 5 सितंबर 2022, दिन सोमवार, भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथि सुबह दस बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। सूर्योदय जो कि सुबह छः बजे होगी और वही सूर्यास्त शाम छः बजकर उनतालीस मिनट को होगी। शुभ मुहूर्त यानी कि अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान आप कोई भी महत्वपूर्ण काम या फिर शुभ काम करना चाहे तो कर सकते हैं। राहु काल का समय शाम पाँच बजकर पाँच मिनट से शाम छः बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल में माना जाता है कि महत्वपूर्ण या फिर शुभ काम करने से बचना चाहिए। दिशाशूल रहेगा पूर्व, इसलिए पूर्व दिशा की यात्रा करने से बचना होगा। अगर कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण है तो आप दर्पण देखकर या फिर दूध पीकर भी जा सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आपके लिए इम्पोर्टेंट बातें कैसे रहेगी उसके बारे में। आपकी खुश मिजाजी ही आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी करेगी। जो लोग अब तक पैसे को बेवजह खर्च कर रहे थे उन्हें समझ आ सकता है कि पैसे की जीवन में क्या अहमियत है, क्योंकि अचानक आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी और आपके पास पर्याप्त धन नहीं होगा। आपके आकर्षण और व्यक्तित्व के जरिए आपको कुछ नए दोस्त मिलेंगे। रोमांचक दिन है क्योंकि आपके प्रिय का फोन आएगा। अगर आप सीधा जवाब नहीं देंगे तो आपके सहयोगी आपसे नाराज हो सकते हैं। इस राशि के जातक खाली वक्त में किसी समस्या का समाधान निकालने की कोशिश कर सकते हैं। यह शादीशुदा जिंदगी के सबसे खास दिनों में से एक है। आप प्रेम की गहराई का अनुभव भी करेंगे। आपके व्यापार वृद्धि के संयोग दिखाई दे रहे हैं। किसी प्रियजन से भेंट हो सकती है। आपकी कलात्मक और रचनात्मक क्षमताएं काफ़ी तारीफ दिलाएंगी। सफर के लिए दिन अच्छा नहीं कहा जा सकता। मन आपका प्रसन्न रह सकता है। शत्रु से आपको छुटकारा मिल सकता है। लोग से मुलाकात होगी। शारीरिक स्फूर्ति आपके लिए जरूरी हो सकती है। किसी खूबसूरत याद के कारण आपके और आपके जीवन साथी के बीच की अनबन रुक सकती है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में।
दोस्तों, वस्त्रों आदि पर खर्चों में वृद्धि हो सकती है। साथ ही आप दूसरों के साथ मिलकर कार्य करेंगे। व्यावसायिक रूप से दिन शुभ है। व्यवसायी अपने व्यावसायिक क्षेत्र में ख्याति प्राप्त कर सकते हैं। मनपसंद भोजन खाने की अभिलाषा पूर्ण होगी, लेकिन सेहत का ध्यान आपको रखना होगा। आर्थिक रूप से यह एक अच्छी अवधि है। कुछ व्यावसायिक यात्राएं होगी। आप अध्ययन में गहरी सोच रखेंगे। सफर के लिए भी दिन ज़्यादा अच्छा नहीं है। अपने आप पर एक सीमा के बाद दबाव ना डालें और पर्याप्त आनंद लें। जल्दबाजी में फैसले ना लें, खासतौर पर अहम आर्थिक सौदों में मोलभाव करते वक्त। अपने घर के वातावरण में कुछ बदलाव करने से पहले आपको सभी की राय जानने की कोशिश करनी चाहिए। आपका प्रिय आपके साथ में समय बिताने और तोहफे की उम्मीद कर सकता है। नई परियोजनाओं और खर्चों को टाल दे। यात्रा करना फायदेमंद है, लेकिन महंगा साबित होगा। वैवाहिक जीवन का आनंद लेने के पर्याप्त मौके आज आपके पास हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी ज़िंदगी बर्बाद करेगा यह इंसान, ऐसा हमने क्यों कहा उसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, अपने दैनिक जीवन में आप किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे या फिर किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में बहुत दिनों से है जो कि वह हर वक्त आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में उस व्यक्ति को ज़रूर पहचानिएगा और जो व्यक्ति आपकी पीठ पीछे बुराई कर रहा है, पीठ पीछे आपको गिराने की कोशिश कर रहा है, उसको ढूंढेगा और उसके साथ अपने संबंध को कम करेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका धनराशि फल कैसा रहेगा उसके बारे में। किसी विदेशी से साझेदारी होने की संभावना बन रही है। यह दोनों के लिए फायदेमंद होगा। यदि आपने सही साझेदार चुना तो आपको लगेगा कि आपके व्यवसाय में आश्चर्यजनक रूप से तरक्की हो रही है, जो कि आपने सोचा भी नहीं था। यह अच्छी तरह से जान समझ ले कि आपका साझेदार कौन बनने जा रहा है, उसे व्यवसाय के सभी नियम और शर्तें समझ लें, लेकिन समय ठीक है, आगे बढ़े। दोस्तों, किसी विदेश पार्टी या फिर विदेशी बाजार से आपको अच्छे कॉन्ट्रैक्ट भी मिलेंगे। करियर राशिफल की बात करें तो विदेश से आपको खुशखबरी मिल सकती है, खासतौर से यदि आप विद्यार्थी हैं और अपने विदेश में कहीं दाखिले या फिर छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया है तो। दोस्तों, ये खुशखबरी विदेश में आपकी नौकरी से संबंधित भी हो सकती है। विद्यार्थी की पढ़ाई आगे बढ़ती रहेगी और उनका ध्यान इस समय अपनी पढ़ाई पर ही रहेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका लव राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में।
आपको दावेदार होने और उतावला होने के बीच अंतर को समझने की जरूरत है। आप उतावलेपन पर तुले हुए हैं, इसलिए दूसरों की ओर प्रतिक्रिया संभल कर करेगा। आपके दावेदारी जहां एक और आपको आपकी इच्छित वस्तु दिला सकती है, वही आपका उतावलापन उससे आपको दूर भी कर सकता है। होशियारी से चुनाव करेगा। स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आपको किसी भी तरह की दुर्घटना से बचकर रहना होगा। किसी भी भारी सामान को उठाते समय या फिर चिकने फर्श पर चलते समय आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। कोशिश करें कि आप कोई भी काम आलस में आकर ना करें। इसका परिणाम बेहद चुनौतीपूर्ण हो सकता है। बाकी दिनों की अपेक्षा किसी भी कार्य को अगर आप एकाग्रता और लक्ष्य बनाकर करेंगे तो यह आपके लिए अच्छा होगा। दोस्तों, इस वीडियो में जो भी बातें बताई गई हैं वह ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से बताई गई हैं। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या फिर इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको ऐसी बातें बताई जाएगी जो कि सच में आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। फिर भी अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम या फिर परेशानी आती है तो trending rashifal से संपर्क करके कुंडली बनवा कर सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान आप कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशिफल रहने वाला है। वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करेगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के संग शेयर करेगा और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।